दोस्तों, हमने अपने चैनल पे कई ऐसी गतिविधियों को कवर करा है जो कि असाधारण होती हैं और उन सब में हॉरर गेम्स काफी प्रचलित है। यहाँ मैं वीडियो गेम्स की बात नहीं कर रहा, बल्कि रियल लाइफ हॉरर गेम्स की बात कर रहा हूँ, जैसे कि वीजी बोर्ड, एलिवेटर गेम इत्यादि। ऐसे ही एक और हॉरर गेम आजकल काफी चर्चे में है और इस गेम का नाम है tsuji ura. तो आज की वीडियो में हम इसी गेम पे बातें करेंगे, साथ ही हम ये भी चर्चा करेंगे कि इसमें कितनी सच्चाई है। So now with that said, let's roll the intro. तो नाम सुन के ही आपको अंदाजा लग गया होगा कि tsuji ura एक जापानीज शब्द है और ये उन नोट्स को कहा जाता है जो कि जापान के राइस क्रैकर्स में रखे जाते हैं। इसे आप फॉर्चून कुकीज से कंपेयर कर सकते हैं, जहां आपने देखा होगा कि कुकीज को खोलने पे नोट्स वगैरह मिलते हैं कागज पे लिखे हुए, जो कि आपके फॉर्चून के बारे में बताते हैं। अब इस हॉरर गेम tsuji ura को खेलने से भी आपको आपका भविष्य मालूम पड़ता है। जी हाँ, इसीलिए इस गेम को द फॉर्चून गेम और क्रॉस रोड्स डिविनेशन भी कहा गया है। इस गेम को एक बार में सिर्फ एक इंसान ही खेल सकता है, ऑल्दो खेलने वाले के अलावा यहाँ दर्शक हो सकते हैं। गेम के रिक्वायरमेंट्स भी बहुत सिंपल है, जहां प्लेयर को मात्र तीन अरेंजमेंट्स करने हैं। सबसे पहले प्लेयर को एक कुंभ यानी कि कंघी रख लेना है जिनमें अच्छे खासे दांत हो। फिर उसे कोई वस्त्र या कागज कुछ ऐसा जुगाड़ना है जिससे वो अपनी शक्ल को आसानी से ढक सके। फाइनली प्लेयर को एक ऐसी जगह खोजना है जो कि क्रॉस रोड्स हो, यानी कि चौराहा, जहां से चारों दिशाओं में रास्ते जाते हों। ये खेल आधी रात के बाद शुरू होता है, जहां प्लेयर को चौराहे पे जाना है और अपने साथ कुंभ और फेस कवर भी लाना है। इसके बाद प्लेयर कुंभ के टीथ से आवाज निकालेगा, कैसे? उन पे अपनी उंगलियां चलाकर। देन उस प्लेयर को तीन बार सेम बात रिपीट करनी है, which is Tsuji Ura Tsuji Ura grant me a true response. इस पूरे प्रोसेस को कंप्लीट करने के बाद प्लेयर को वहीं वेट करना है for some kind of response. अब यहाँ रिस्पॉन्स के तीन पॉसिबिलिटीज हैं। पहली पॉसिबिलिटी कि पूरे प्रोसेस के कुछ मिनटों बाद तक भी वहां आसपास कोई नहीं दिख रहा होगा, ना ही कुछ असाधारण गतिविधियां होगी। ऐसे में यह गेम फेल हो चुका है और प्लेयर को दोबारा शुरू करना होगा। नाउ दूसरी पॉसिबिलिटी है कि प्लेयर को अपनी तरफ कोई जाना पहचाना आदमी आता दिखेगा। वेल, इस केस में भी गेम फेल हुआ और प्लेयर को दोबारा शुरू करना होगा। लेकिन तीसरी पॉसिबिलिटी में प्लेयर को अपनी तरफ एक अनजान इंसान आता दिख सकता है या सकती है, and this means that the game was successful. ऐसा होते ही प्लेयर को तुरंत अपने चेहरे को उस फेस कवर से कवर कर लेना है। प्लेयर को यह बात ध्यान रखनी है कि किसी भी हालत में उसे अपने चेहरे से ये फेस कवर नहीं हटाना है। तो कुछ सेकंड्स में प्लेयर को ऐसा महसूस होगा कि वो अनजान आदमी अब उसके काफी करीब आ चुका है। ऐसे में प्लेयर उस अनजान आदमी से अपना फॉर्चून पूछ सकता है। यहाँ अगेन ध्यान रखने वाली बात यह है कि प्लेयर को रूडली या ऑर्डर करके नहीं पूछना, बल्कि एकदम पोलाइटली पूछना है रिक्वेस्ट करते हुए। तो अपना फॉर्चून पूछने के बाद अगेन यहाँ फिर से तीन पॉसिबिलिटीज आती हैं। पहली पॉसिबिलिटी जहां वो अनजान इंसान कोई जवाब ही ना दे, ऐसे में प्लेयर को तब तक वेट करना है जब तक वो अनजान इंसान चला ना जाए एंड then player अपना फेस कवर हटा सकता है। इस केस में उसे फिर से पूरे गेम को खेलना होगा। वहीं दूसरी पॉसिबिलिटी है कि वो अनजान इंसान जवाब तो देगा लेकिन प्लेयर की फॉर्चून बताने से इनकार कर देगा। इस केस में भी प्लेयर को उस अनजान इंसान के जाने का वेट करना है जिसके बाद ही वो अपना फेस कवर हटा सकता है एंड then game restart किया जाएगा। बट तीसरी पॉसिबिलिटी है कि वो अनजान इंसान प्लेयर को उसका फॉर्चून यानी भविष्य के बारे में कुछ तो बता देगा। इस केस में गेम सक्सेसफुल हुआ और स्टेप्स वही सेम फॉलो करने हैं जहां प्लेयर अपने फेस मास्क उस अनजान इंसान के जाने के बाद ही हटा सकता है। ऑल्दो एक छोटी सी बात ध्यान ये रखनी है कि जब वो अनजान इंसान फॉर्चून बता देगा तब प्लेयर को उसे thank you जरूर बोलना है। तो अब जबकि प्लेयर को अपने भविष्य के बारे में कुछ बातें पता चल गई है, वो इस इंफॉर्मेशन के साथ जो चाहे कर सकता है। भविष्य शायद अच्छा बताया गया हो या फिर बुरा भी, लेकिन इस पे एक्ट कैसे करना है वो तो कंप्लीटली प्लेयर पे ही डिपेंड करता है। अब आपको याद होगा कि मैंने आपको कहा था कि इस खेल को एक बार में सिर्फ एक इंसान ही खेल सकता है, लेकिन इसे दूर से लोग देख जरूर सकते हैं। वेल, दर्शकों के लिए रूल्स ये है कि एक तो उन्हें पिन ड्रॉप साइलेंस मेंटेन करना है, साथ ही उन्हें भी अपने साथ फेस कवर लाना है ताकि दर्शक अपने चेहरे को तब ढकेंगे जब वो अनजान इंसान उन्हें दिख जाएगा और फेस अनकवर तब करेंगे जब वो अनजान इंसान जा चुका होगा। अब यहां आपके मन में एक सवाल ये जरूर आ रहा होगा कि अगर कोई प्लेयर गेम के रूल्स को फॉलो नहीं करता, यानी वो स्ट्रेंजर के सामने अपना फेस कवर हटा लेता है, तो इसका परिणाम क्या होगा? वेल, लेजेंड्स के हिसाब से इसका परिणाम बहुत बुरा हो सकता है। यूजुअली प्लेयर की जिंदगी में कुछ बुरी असाधारण घटनाएं होने लग जाएंगी या फिर प्लेयर उसी वक्त चोटिल हो सकता है and in worst case player की जान भी जा सकती है। अब ऐसा कहा जाता है कि इन जनरल अगर एक प्लेयर सारे रूल्स को अच्छे से फॉलो कर लेता है, अनजान इंसान उससे बात कर भी लेता है, फिर भी ये खेल उसके लिए खतरनाक है, क्योंकि यूजुअली जो प्लेयर्स की फॉर्चून बताई जाती है वो एकदम डार्क या डिस्टर्बिंग होती है। ऐसे में वो प्लेयर अपने फ्यूचर को सोच के मानसिक तनाव से गुजरने लगता है, जिसका परिणाम कुछ भी हो सकता है। यहां मैं आपको दो केसेस बताऊंगा जिन्हें मैं रेडिट पे पढ़ा हूं और हालांकि मुझे इनमें कोई सच्चाई नहीं लगती, फिर भी ये सुनने में इंटरेस्टिंग जरूर है। तो पहला केस है जेम्स और उसके चार दोस्तों का, जिन्होंने मजाक मजाक में tsuji ura गेम खेला। ये पांचों रात के तीन बजे एक चौराहे पे जाते हैं और रिचुअल्स कंप्लीट करते हैं। ऑल्दो जेम्स यहाँ बार बार इस खेल का मजाक बना रहा था और कोई भी अपना फेस कवर नहीं कर रहा था। कुछ मिनटों तक ऐसा करने के बाद इन्हें अपने सामने एक लंबा इंसान दिखता है जो कि ब्लैक हुड पहने हुए था। ये इंसान जेम्स से कुछ ऐसा कहता है, मैं तुम्हें जवाब दूंगा जो कि होगी मौत। ऐसा कह के ये आदमी इन पे हमला बोल देता है, लेकिन ये पांचों लोग वहां से भाग निकलते हैं। इस पूरी घटना को एक दोस्त फोन पे रिकॉर्ड करी थी, लेकिन रिकॉर्डिंग वापस चेक करने पे इन्हें कोई ब्लैक हुड वाला इंसान नहीं दिख रहा था। खैर, इस घटना के कुछ दिन बीत गए थे और सब कुछ सामान्य था, एक्सेप्ट कि एक दिन जेम्स को वो सेम ब्लैक हुड वाला इंसान दिखता है जिसके हाथ में चाकू था और वो जेम्स को क्रीपली बाय कर रहा था। इस इंसिडेंट से जेम्स काफी डर जाता है और वो बाकियों से इस बारे में पूछता है। सभी का कहना था कि उन्हें भी वो ब्लैक हुड वाला इंसान कभी ना कभी कहीं तो दिख जाता है।
ऑल्दो वो इनमें से किसी को हार्म नहीं किया। अब समय के साथ साथ ये दोस्त अलग अलग चले गए हैं। इनफैक्ट जेम्स तो दूसरे देश ही चला गया है, लेकिन आज तक जेम्स को वो ब्लैक हुड वाला इंसान कभी कभी दिख जाता है जो कि उसे कुछ करता तो नहीं, लेकिन यूं ही हॉन्ट करता रहता है क्रीपली स्माइल करके। फ्यूचर का तो नहीं पता, लेकिन दिस इज रियली क्रीपी. अब दूसरी कहानी बेला की है जो कि अकेले ही इस रिचुअल को करने गई थी और वो भी फेस कवर करना भूल गई। ऐसे में बेला पे एक अनजान इंसान हमला कर दिया था। अब हालांकि बेला वहां से भाग निकली, लेकिन वो रात उसके लिए भयावह जरूर था। एक अच्छी बात यह है कि बेला के साथ दोबारा ऐसा कुछ भी बिल्कुल नहीं हुआ। अब इन दोनों केसेस के अलावा भी कई और केसेस है जहां प्लेयर्स का कहना है कि उन्हें वाकई उनका फॉर्चून पता लगा, जो कि मोस्ट केसेस में डार्क और ब्लीक होता है। अब इस पॉइंट तक आपके मन में एक ही सवाल घूम रहा होगा कि क्या वाकई tsuji ura गेम का अर्बन लेजेंड रियल है? वेल, इससे पहले मैं अपनी राय दूं, मैं आपको कुछ एक बात बताना चाहता हूं। देखो, कई कल्चर्स में क्रॉस रोड्स यानी चौराहे का सिग्निफिकेंस बहुत होता है। फॉर एग्जाम्पल, कई जगह लोगों का मानना है कि वेयरवुल्व्स क्रॉस रोड्स पे ही ट्रांसफॉर्म होते हैं। देन कई लोग मानते हैं कि dark rituals usually cross roads पे ही किए जाते हैं। क्रॉस रोड्स पे ही लिविंग और डेड वर्ल्ड के बीच कनेक्शन होता है, जिससे आत्माएं हमारी दुनिया में आ जाती हैं। देन चुड़ैल और तांत्रिक वगैरह भी क्रॉस रोड्स पे ही अपना तंत्र मंत्र करते हैं। इनफैक्ट एक डीमन भी क्रॉस रोड्स पे ही ह्यूमन से कनेक्ट करता है। अब क्योंकि चौराहे से आपको चारों तरफ का रास्ता क्लियर दिखता है, कई लोग इसे फ्यूचर देखने से भी कनेक्ट करते हैं। द पॉइंट हियर इज कि कई कल्चर्स में क्रॉस रोड्स का काफी सिग्निफिकेंस है और जापानीज कल्चर में हेयर्स को भी इविल से काफी कनेक्ट किया जाता है। आप सबने ग्रज फिल्म देखा होगा जहां बाल को एज हॉरर एलिमेंट काफी इस्तेमाल करा गया था। तो इन्हीं दो थॉट्स को कंबाइन करके एक मनगढ़ंत गेम बनाया गया जहां क्रॉस रोड्स पे कंघी बजाने से एक अनजान आदमी आपको आपका फ्यूचर बताएगा। इस तरह के अर्बन लेजेंड्स की कहानियां सुनने में काफी दिलचस्प होती है, लेकिन यूजुअली इनका वास्तविकता से कोई संबंध नहीं होता। तो हाँ, मैं यही मानता हूं कि ये सब बस मनगढ़ंत कहानियां हैं जो कि इंटरेस्टिंग लगती है सुनने में। आपको भी सुन के अच्छा लगा होगा, मजा आया होगा, लेकिन हाँ, इसे आप सच मत मानिएगा। लेकिन मजा आया तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। ऑल्दो यहाँ मैं फिर भी सलाह यही दूंगा कि आप लोग इसे बिल्कुल ट्राई ना करें, क्योंकि अगर कोई रात के दो तीन बजे बीच चौराहे पे ये सब करता फिरेगा तो चोर लुटेरे उसका फोन वगैरह जरूर छीन लेंगे, या फिर कोई आदमी उसे पागल ही समझ बैठेगा, पुलिस बुला लेगा। किसी भी परिस्थिति में ये खेल खेलना खतरे को ही आमंत्रण देने वाला है। तो हाँ, मैं कहूंगा आप लोग ऐसा मत करो। वैसे यहाँ मेरा सवाल आपसे जरूर है कि क्या आप इस तरह के गेम्स को मानते हो? स्पेसिफिकली क्या आप इस वाले tsuji ura गेम को मानते हो, या फिर आपके हिसाब से भी ये सब बस फालतू बकवास है? अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर कीजिए, और हमारे चैनल पर नए हैं तो हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा, क्योंकि हम अपने चैनल पर ऐसे वीडियोज लाते रहते हैं। पीस।